स्वागत है मित्रों, इस वीडियो ट्यूटोरियल में हम फोटोशॉप के बारे में प्राथमिक जानकारी प्राप्त करेंगे। फोटोशॉप एक सॉफ्टवेयर है जो एडोब कंपनी ने बनाया हुआ है। फोटोशॉप के उपयोग से आप अलग-अलग तरह की इमेज को एडिट कर सकते हैं। उस इमेज में आप अलग-अलग तरह की इफ़ेक्ट दे सकते हैं। जनरली फोटोशॉप का उपयोग ग्राफिक्स डिज़ाइन के लिए होता है। आज टेक्नोलॉजी बहुत ही झड़प से बढ़ रही है और टेक्नोलॉजी को बढ़ाने के लिए एक ज़रूरियात है digital मीडिया। आप फोटोशॉप की मदद से अलग-अलग तरह के प्रेजेंटेशन को बना सकते हैं। इमेज को अलग-अलग तरह की इमेज बना के उसको ग्राफिक्स के रूप में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। चलिए देखते हैं कि आप फोटोशॉप में क्या-क्या कर सकते हैं। आप फोटोशॉप में अपना आर्ट वर्क बना सकते हैं। मतलब कि अगर आप कोई इमेज बनाना चाहते हैं, आप आपकी क्रिएटिविटी दिखा के कुछ नया ग्राफिक्स डिज़ाइन करना चाहते हैं तो वह आप फोटोशॉप की मदद से कर सकते हैं। आप इंटरनेट पर से इमेज डाउनलोड करके उसको विविध प्रकार के डिज़ाइन टूल से उसको अलग-अलग तरह से एडिट कर सकते हैं। आप स्कैन की गई हुई इमेज और digital कैमरा से ली गई इमेज को भी एडिट कर सकते हैं। अब हम पिक्सल के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। पिक्सल एक डॉट है। पिक्सल की मदद से ही पूरी इमेज बनती है। पिक्सल इमेज का छोटे से छोटा पार्ट है। फोटोशॉप की मदद से आप उस छोटे से छोटे पिक्सल को डिलीट कर सकते हैं, मॉडिफाई कर सकते हैं। तो यह फोटोशॉप की खासियत है। मॉनिटर में 72 पिक्सल पर स्क्वायर इंच पिक्सल्स होते हैं। प्रिंटर्स में ज़्यादा पिक्सल का रेशियो होता है। पिक्सल की मदद से हम फाइल का रिजोल्यूशन बढ़ा सकते हैं। जनरली फाइल की क्वालिटी पिक्सल पर ही आधारित होती है। तो यह है फोटोशॉप का परिचय। धन्यवाद।